अब हम समझते हैं कंप्यूटर, काफ़ी अच्छा चीज़ है ये और एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जाता है। क्या है ये? शॉर्ट फॉर्म। कई बार एग्जाम में शॉर्ट फॉर्म पूछते हैं, फुल फॉर्म क्या है। तो जैसे आरपानेट है, आरपानेट के अगर हम फुल फॉर्म की बात करें तो इसका फुल फॉर्म है advance research project agency network, ठीक। दूसरा है एवीआई। एवीआई आपने पिक्चरों में अक्सर देखा होगा। एवीआई, एवीआई क्या है? Audio video, audio video interleave, audio video interleave. A oblique D का क्या है? एनालॉग टू डिजिटल। जैसे हम ए ऑब्लिक डी लिख देते हैं, इसका मतलब एनालॉग टू डिजिटल। एआई की बात करें तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, काफी आजकल एआई एंड मशीन लर्निंग ये काफी पॉपुलर वर्ड है। एआई का मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। एएलयू की बात करें तो ये क्या है? Arithmetic logic unit. ALU क्या है? Arithmetic logic unit. AM की बात करें, एएम क्या है? Amplitude modulation. वैसे एएम होता है एंटी मेरिडियन, जिस समय के सापेक्ष अगर हम कोई बात करते हैं, लेकिन अगर हम कंप्यूटर में बात करते हैं तो कंप्यूटर में एएम का मतलब है एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन। एटीएम की बात करें तो ये तो ऑटोमेटिक, ऑटोमेटेड टेलर मशीन या एसिंक्रोनस ट्रांसफर मोड। जैसे कि अगर हम लोग जो जैसे जो हम लोग एटीएम की बात करते हैं, जहां पैसा निकालने जाते हैं, वो होता है एटीएम होता है automated teller machine, automated teller machine बोलते हैं। लेकिन अगर हम कंप्यूटर में अगर हम डीसीएन डेटा कम्युनिकेशन नेटवर्क की बात करें तो वहां पर एस एटीएम का मतलब होता है एसिंक्रोनस ट्रांसफर मोड। सिंक्रोनस और एसिंक्रोनस दो होते हैं। एएमडी की बात करें तो ये क्या है? एडवांस माइक्रो प्रोसेसर डिवाइस। अगर कहीं एएमडी लिखा है इसका मतलब एडवांस्ड माइक्रो डिवाइसेस। आगे देखते हैं एल्गल, ए एल जी ओ एल, ठीक है, ये क्या है? Algorithmic language. एल्गल क्या है? Algorithmic language. आंसी, आंसी का मतलब है American National Standards Institute, American National Standards Institute. ADC क्या है? Analogue digital converter. ASC क्या है? Application specific integration circuit, ठीक। आस्काई ये बहुत पूछा जाता है, आस्काई कोड होते हैं, काफी पूछे जाते हैं। आस्काई है American standard code for information interchange. ये सी में कई बार पूछा गया कि आस्काई का फुल फॉर्म क्या है। आगे हम बात करते हैं बी ए आर सी, ये क्या है? ये है Bhabha auto, Bhabha atomic research centre, B A R C, Bhabha atomic research, Bhabha atomic research centre काफी पॉपुलर सेंटर है, काफी बड़ा सेंटर। बायोस, ये तो काफी पूछा था, BIOS, what is the BIOS? तो बायोस का मतलब है basic input output system. BIOS का है basic input output system. BCD, BCD है बाइनरी कोडेड डेसिमल। ये सब एग्जाम में पूछे जाने वाले वर्ड हैं। बीसीसी, ये आपका इंटरनेट में यूज होता है। एक होता है ccc कार्बन कॉपी, एक होता है बीसीसी। बीसीसी का मतलब है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। इसमें जैसे क्या होता है कि आप ये ना जान पाए कि यही फाइल कितने लोगों को भेजी गई है, तो अगर आप ये जानना चाह करते हैं तो बीसीसी में डाल देंगे तो जितने रेसिपिएंट होंगे उन्हें ये नहीं पता चल पाएगा कि और कितने बीसीसी लोग को ये फाइल भेजी गई है। बायोस जैसे हमने देखा था basic input output system. BCR ये है, बीसीआर का है बार कोड रीडर। आपने बार कोड रीडर को देखा होगा, जो बार कोड को रीड करता है उसको बीसीआर बोलते हैं। बीपीआई, बीपीआई है बाइट्स पर इंच। क्या है? बाइट्स पर इंच, एक इंच में कितने बाइट्स। बीपीएस, बीपीएस है बिट्स पर सेकेंड, यानी एक सेकंड में कितने बिट्स। बीएसएनएल, ये डिपार्टमेंट आप सभी लोग जानते हैं, भारत संचार निगम लिमिटेड। बीएसएनएल है भारत संचार निगम लिमिटेड। सीडी, अब तो सीडी बहुत कम यूज होती है, अब तो सीडी, डीवीडी, अब तो पेन ड्राइव इस्तेमाल होते हैं। सीडी मतलब कॉम्पैक्ट डिस्क। ठीक, आगे बात करते हैं सीएएल, ये क्या है? Computer aided learning, computer aided learning, learning बात कर रहे हैं। सीआरटी, सीआरटी है कैथोड रे ट्यूब। अगर आपने देखे मॉनिटर देखे होंगे, जो बड़े-बड़े मॉनिटर होते थे वो आपको सीआरटी मॉनिटर, अब तो एलसीडी मॉनिटर आने लगे हैं, टीएफटी मॉनिटर आने लगे हैं, लेकिन सीआरटी मॉनिटर ये अच्छे होते थे डिस्प्ले में, रेजोल्यूशन में। लेकिन सबसे बड़ी इनकी कमी क्या होती थी कि इन पावर कंजम्पशन बहुत ज़्यादा लेते थे, ठीक, और साइज भी बड़ा होता था, स्पेस भी बड़ा होता था, भारी भी होते थे, ठीक। तो ये क्या है? कैथोड रे ट्यूब। आगे है सीडैक। सीडैक हमने कई बार आपको पढ़ाया भी है शुरुआत के चैप्टर में। सीडैक है centre for development advance computing, ठीक, एडवांस कंप्यूटिंग के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन है। आपको बता दूं, जो इंडिया का फर्स्ट सुपर computer बनाने का श्रेय भी सीडैक को जाता है। जो परम computer है, जो परम computer सीरीज है, उसे सीडैक कंपनी ने ही बनाया। भारत सरकार ने एडवांस रिसर्च के लिए ही सीडैक का, अ, इस, अ, डिपार्टमेंट बनाया और इसका नाम है centre for development of advance computing, यानी अर्थात एडवांस कंप्यूटिंग के लिए। सीयू, सीयू का मतलब है कंट्रोल यूनिट। आपने मेमोरी में देखा होगा एएलयू, एक सीयू होता है, एक एएलयू होता है, तो सीयू मतलब कंट्रोल यूनिट। एएलयू में अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है और सीयू में control unit. C dot, C dot आपका है centre for development of telemetric, ठीक, टेलीमेट्रिक के लिए होता है। कैड, ये है कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग। जैसे आपने देखा ऑटो कैड, ऑटो कैड बहुत पॉपुलर सॉफ्टवेयर है, तो कैडेड का मतलब होता है कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग, ये उसके तहत आता है। सीडीआर, कॉम्पैक्ट डिस्क रिकॉर्डेबल। अब सीडी कई प्रकार की होती है, एक होता है सीडी जिसमें केवल रीराइटेबल, राइटेबल, और आर का मतलब केवल इसमें एक बार ये आपका रिकॉर्डेबल सीडीआर। एक होता है आर डब्ल्यू, मतलब बार बार रीड कर सके, राइट कर सके, ये एक बार के लिए।
कैम, computer एडेड मैन्युफैक्चरिंग काफी पॉपुलर है कैम। सीमॉस, सीमॉस आपकी बैटरी होती है, ठीक है, सीमॉस बैटरी होती है, जो सिस्टम का जो डेट एंड टाइम है उसमें सीमॉस बैटरी लगी तो उसी से आपका जो कंप्यूटर शट डाउन होने के बाद भी सिस्टम का डेट एंड टाइम क्या है सही रहता है, वो सीमॉस की वजह से। सीमॉस का फुल फॉर्म है कॉम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर। ये एक सेमीकंडक्टर होता है और ये है complementary metal oxide semiconductor, CMOS. आगे हम देखते हैं सीडी रोम। सीडी रोम भी रीड ओनली मेमोरी है और पहले इस्तेमाल किया जाता था, अब भी है लेकिन कम मात्रा में है। Computer disk read only memory. C M Y, cyan magenta yellow, ये कलर के नाम है सी एम वाई, और एक होता है सी एम वाई के भी होता है, के फॉर आपका ब्लैक, ठीक है, तो सी एम वाई के, अगर के नहीं है तो इसलिए सी साइकन मेजेंटा येलो है, और के होता तो के फॉर ब्लैक। अब आप सब कह सकते हैं के फॉर ब्लैक क्यों, बी क्यों नहीं हुआ, क्योंकि उसमें कलर में आर जी बी कलर भी होता है, तो आर जी बी मतलब रेड ग्रीन ब्लू, तो बी फॉर ब्लू है कि बी फॉर ब्लैक, कंफ्यूजन ना हो जाए, इसीलिए के फॉर आपको ब्लैक कर दिया गया। आ, हम जो हिंदी में हम लोग जानते हैं के फॉर काला, तो उसको एक तरह से याद करने के लिए उसको बोल सकते हैं ब्लैक मतलब काला भी होता है, तो साइकन मैजेंटा येलो काला अर्थात के, सी एम वाई के। आगे आर डब्ल्यू की बात करें तो computer disk read and write, इसमें क्या होगा, हम रीड भी करेंगे और ये राइट भी करेंगे, एक साथ नहीं कि रीड करेंगे बल्कि उसमें राइट भी कर सकते हैं। सी ओ एम ए एल ये है कॉमन एल्गोरिथमिक लैंग्वेज, ठीक, ये भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ठीक, common algorithmic language. COBOL, COBOL की बात करें ये हमने पढ़ाया है, common business oriented language, common ये बिजनेस पर्पज के लिए लिखी गई बहुत ही पॉपुलर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थी, अब उतनी वो पॉपुलर नहीं है, शुरुआती समय में बहुत ही पॉपुलर थी। सीपीआई, सीपीआई का है कैरेक्टर पर इंच, मतलब अगर आता है सीपीआई, जब प्रिंटर हम लोग देखते हैं तो प्रिंटर को जब प्रिंट आउट लेते हैं तो कैरेक्टर पर इंच, एक इंच में कितने कैरेक्टर की मात्रा, तो उससे उस स्पेसिंग को हम कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। कभी-कभी देखिए अगर हम कैरेक्टर पर इंच, एक इंच में, अ, कैरेक्टर की संख्या ज़्यादा हो गई तो हम वो छोटा हो जाएगा, कम हो गई तो बड़ा हो जाएगा, ठीक। सीपीयू, सीपीयू है आपका सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जो अगर मेन मेमोरी होता है कंप्यूटर का, जो मेन ब्रेन होता है वो क्या होता है सीपीयू। और सीपीयू के पार्ट की बात करें दो पार्ट होते हैं, एक होता है अर्थमेटिक और दूसरा होता है लॉजिक यूनिट, और इसमें मेमोरी हो, भी होती है, ठीक।
सीआरएस, सीआरएस क्या है? कंप्यूटराइज रिजर्वेशन सिस्टम। सीआरएस एक आपका कंप्यूटराइज रिजर्वेशन सिस्टम है। सीसी ये है आपका कार्बन कॉपी, जैसे ईमेल में होता है ना सीसी, अगर आप कोई एक ईमेल भेज रहे हैं, आप चाहते हैं वही मेल और लोग के पास जाए, तो सीसी और बीसीसी में अंतर बस इतना था, सीसी में देख लेते हैं लोग कि यही फाइल कित-, यही मेल कितने लोग को भेजा गया, लेकिन बीसीसी में नहीं दिख पाता क्योंकि वो ब्लाइंड होती है। ठीक, CTS clear to, clear to send मतलब भेजने के लिए। अब हम लोग देखते हैं सीटीएस। सीटीएस की फुल फॉर्म बात करें तो क्लियर टू सेंड। आगे है डीपीआई, डॉट्स पर इंच, ये प्रिंटर की क्वालिटी को भी बताने के लिए यूज करता है, कहते हैं कितने डीपीआई का प्रिंटर है, तो जितना ज्यादा डीपीआई होगा डॉट पर इंच, एक इंच में जितने डॉट्स होंगे उतनी पिक्चर की क्वालिटी अच्छी होगी। D oblique A digital to analogue, अगर हमें डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्ट करना तो डी ऑब्लिक ए। डीवीडी इसका है digital versatile disc or digital video, दोनों होता है और ये सीडी से ज्यादा स्टोरेज करता है। ठीक, डिस्क ही हो गया। डीडीएस, डीडीएस की बात करें digital data storage, digital data storage के लिए हम लोग डीडीएस का इस्तेमाल करते हैं। डीएनएस काफी यूज होने वाला है, डोमेन नेम सिस्टम, डीएनएस क्या है? डोमेन नेम सिस्टम के लिए इस्तेमाल करते हैं। DEC digital equipment corporation, digital equipment corporation के लिए डीईसी का इस्तेमाल किया जाता है। इसका फुल फॉर्म डीईसी का है डिजिटल इक्विपमेंट कॉर्पोरेशन। आगे बात करें डीएफडी, काफी यूज होता है जब भी हम लोग, अ, O level, A level, B C, M C में प्रोजेक्ट बनाते हैं तो उसमें हम लोग प्रोजेक्ट में डीएफडी जरूर बनाते हैं, data flow diagram. Data flow diagram हमें दिखाते हैं कि डेटा किस तरह से फ्लो हो रहा है। आगे डीटीआर, डीटीआर की बात करें तो यह है data terminal ready, it is a data terminal ready. आगे डीसीएल की बात करें, डीसीएल यह है डिजिटल कमांड लैंग्वेज। और, अ, अगर उसकी बात करें डीडीएल, डीएमएल, डीसीएल, तो डीडीएल था डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज, डीएमएल था डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज और डीसीएल डेटा कंट्रोल लैंग्वेज। डीटीएस की बात करें तो digital threat system, theatre system, digital theatre system. Next DBMS, DBMS subject होता है, लगभग लगभग हर कॉलेज में पढ़ाया जाता है डीबीएमएस को। यह है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। डीबीएमएस क्या है? डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, एक सिस्टम होता है। आगे है डीएसडी, ये क्या है? Double sided high density, double sided high density के लिए, ठीक। डीएसी, डीएसी के बाद है डिजिटल एनालॉग कन्वर्टर, ये क्या है? Digital analogue converter. आगे बात करें डीआरडीओ, डीआरडीओ क्या है? Defence research and development organisation, ये क्या है? डीआरडीओ क्या है? ये गवर्नमेंट का ऑर्गेनाइजेशन है जो बोलते हैं defence research and development organisation, DRDO, जो ठीक है डिफेंस का ये एक डेवलपमेंट बॉडी है, ऑर्गेनाइजेशन डीआरडीओ। आगे बढ़ डी रैम, जैसे रैम होती है random access memory, D RAM का है डायनेमिक, तो डायनेमिक हो गया रैम का, तो रैंडम एक्सेस मेमोरी आपसे लोग जानते ही हैं, ठीक। उसके बाद डीबी, डीबी की बात करें, डीबी फॉर डेटाबेस। आगे बात करें डीवीडी, डीवीडी की बात करें digital versatile disc or digital video disc. Del की बात करें तो डिलीट करने के लिए आपने कीबोर्ड में डेल, डेल की देखा होगा, तो ये किस लिए है, डिलीट के लिए। नेक्स्ट है आपका डॉस, ये आ, जो सी यू आई ऑपरेटिंग सिस्टम होता था, character user interface operating system, उसी का नाम है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। आगे बात करते हैं डीटीएस। डीटीएस क्या है, डेस्कटॉप सिस्टम। डेस्कटॉप सिस्टम मतलब जो डेस्क पे रख के काम किए जाते हैं उन्हें डेस्कटॉप बोलते हैं, ठीक। डीटीपी यही आपका डेस्कटॉप पब्लिशिंग का है, क्योंकि जितने भी पब्लिशिंग के काम हम एक पहले पब्लिशिंग के लिए बड़े-बड़े सेटअप की जरूरत होती थी, अब पब्लिशिंग के लिए एक आप डेस्कटॉप की ले लीजिए, उसमें सारे काम होते हैं, इसलिए बोलते हैं डीटीपी। वैसे डीटीपी कुछ कोर्स भी होता है जिसमें पेज मेकर, फोटोशॉप और कोरल ड्रा जैसे इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर पढ़ाए जाते हैं। ई बिजनेस, ई बिजनेस आपका है इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस। पहले बिजनेस हम के लिए आपको दुकान खोलने की जरूरत पड़ती थी, अब कुछ नहीं, ऑनलाइन आपके बिजनेस होते हैं, वो कहलाता है आपका ई बिजनेस। और इस समय सबसे ज़्यादा पॉपुलर भी चल रहा है ई बिजनेस। ईमेल हम सभी लोग इस्तेमाल करते हैं, ईमेल जानते हैं, ईमेल का फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक मेल। दूसरा है ई कॉमर्स, बिल्कुल सही, कॉमर्स है, ई लग जाएगा तो इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स, ये आपका हो जाएगा ई कॉमर्स। ईडीपी, डीपी का मतलब होता है डेटा प्रोसेसिंग, ईडीपी का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग। जितने भी काम हम ऑनलाइन कर रहे हैं या ऑफलाइन ही कर रहे हैं, computer की मदद से करते हैं, वो कहलाता है डेटा प्रोसेसिंग। ई, ई का मतलब इलेक्ट्रॉनिक। EFT electronic fund transfer, जैसे एनएफटी होता है, ठीक है, एनएफटी होता है, आरटीजीएस होता है, ठीक है, इसी तरह आपका है EFT electronic fund transfer. E commerce, तो ई कॉमर्स हम ऊपर ही बता चुके हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स, ये इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स सेम उसी चीज को रिपीट कर दिया गया। ई आर नेट की बात करें तो एजुकेशन एंड रिसर्च नेटवर्क, ये ऐसा नेटवर्क है जो एजुकेशन और रिसर्च की बात करते हैं। E B C D I C, ये आपका एक कोड है, जिसे आस्काई कोड है, उसी प्रकार extended binary coded decimal interchange code, E for extended, B for binary, C for coded, D for decimal, I for interchange. तो extended binary code decimal interchange code, ठीक। EXE, EXE for execution, ये जैसे जो फाइल EXE फाइल होती है, जैसे हम कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं, कहते हैं भाई EXE फाइल देना, जो EXE फाइल होती है वो ऑटो एग्जीक्यूटेबल होती है, हम उसको डबल क्लिक करते हैं, वो फाइल ऑटोमेटिक रन होती है, बस हमें नेक्स्ट नेक्स्ट करना है या जो भी रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन मांगे वो देना है, सॉफ्टवेयर अपने आप इंस्टॉल हो जाता है। ई प्रॉम की बात करें तो इरेजेबल प्रोग्रामिंग रीड ओनली, ठीक, यानी इरेजेबल प्रोग्रामिंग मतलब हम एक बार इसको इरेज कर सकते हैं।
ये मेमोरी होती है। ईएससी क्या होता है? एक आप बटन स्केप का होता है, कई बार कुछ काम हो रहा हम लग रहा है गलत हो गया तो स्केप दबा दीजिए, तो जल्दी प्रोसेस को कैंसिल करने के लिए हम लोग ईएससी स्केप की का प्रयोग करते हैं। ठीक, आगे है इनैक। इनैक एक कंप्यूटर सिस्टम था, ये है इलेक्ट्रॉनिक न्यूमेरिकल इंटीग्रेटेड कंप्यूटर, जो शुरुआत में अर्ली डेज में कंप्यूटर बना था। एज ई डी जी एच की बात करें तो ये क्या है? Enhance data rate for a GSM. GSM क्या है? Global system for mobile communication evolution की हम लोग बात करते हैं। ई प्रॉम, ई प्रॉम क्या है? Electrically erasable programmer read only memory. इसमें हम मेमोरी को इरेज कर सकते हैं और फिर उस पर लिख सकते हैं, और चूंकि इलेक्ट्रिकली हम इरेज करते हैं इसलिए बोलते हैं ई ई प्रॉम। फीफो, ये कॉन्सेप्ट है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। ये जो क्यू होते हैं, जो क्यू की हम बात करें, डेटा स्ट्रक्चर की बात करें, तो डेटा स्ट्रक्चर में जो क्यू होते हैं तो उसमें जो फर्स्ट इन, जो पहले आया वो पहले जाएगा, तो first in first out FIFO. FILO की बात करें तो फर्स्ट इन लास्ट आउट, जो पहले आएगा वो लास्ट में जाएगा। ठीक, जीबी का मतलब है giga bytes, G for gigabytes. GIS का मतलब है जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम। जीपीएस का मतलब है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। ठीक, गीगो का मतलब है garbage in garbage out, garbage अंदर होगा गार्बेज बाहर होगा। जीपीआरएस का मतलब है general packet radio service. GPRS कहते जीपीआरएस पे पहले काम होता था, that is general packet radio service. अब हम देखते हैं आईआरसी। आईआरसी का मतलब क्या है? इंटरनेट रिले चैट। जो भी इंटरनेट पे जो चैटिंग का काम होता है वो आईआरसी के थ्रू ही होता है, इंटरनेट रिले चैट। दूसरा आईएसएच। आईएसएच क्या है? Information super highway, information super highway. Next ISO. ISO एक आपका ऑर्गेनाइजेशन है जो कि क्या होता है, इसका full form international standard organisation. ये, ये स्टैंडर्डाइज करता है कि हाँ ये मानक है, वो निर्धारित करता है, तो पूरा विश्व में उस मान, उस मानक को माना जाता है। आईएसपी जो इंटरनेट की सर्विस को प्रोवाइड करता है, जिससे हमें इंटरनेट मिलती है, उसे बोलते हैं इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। जितने एयरटेल है और आइडिया है, जो भी टेलीकॉम कंपनियां हैं, they all are the ISP, वो सभी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करती हैं। आईटी की बात करें तो भाई इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, आईटी टर्म तो बहुत ही इस्तेमाल करते हैं हम। किस सेक्टर को भाई? आईटी सेक्टर को। किस कहाँ काम करते हो? IT sector. IT for information technology. JSP क्या है? जावा सर्वर पेजेस। जेएसपी जो जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़ते हैं वहां पे जेएसपी का इस्तेमाल किया जाता है।
आगे किप्स की बात करें क्या है, knowledge information processing system, knowledge information processing system अर्थात के I P S. Triple L का मतलब है लो लेवल लैंग्वेज, लो जो हाई लेवल लैंग्वेज होती है, लो लेवल लैंग्वेज होती है। या अगर हम बात करें मशीन लैंग्वेज की बात करें तो लो लेवल लैंग्वेज थी, असेंबली की बात करें तो लो लेवल लैंग्वेज थी। तो ट्रिपल, ट्रिपल का मतलब लो लेवल लैंग्वेज के लिए हम बोलते हैं एल एल एल। अब बात करते हैं L S D. L S D क्या है? Least significance digit, least significance digit. Laser क्या है? आपने लेजर का बड़ा सुना होगा, लेजर इस्तेमाल कर रहे हैं। लेजर का मतलब है light ampli light amplification for stimulated emission of radiation, ठीक। आगे पीएम, पीएम जैसे हमने बताया था, ऐसे तो पीएम का मतलब होता है, एएम का मतलब एंटी मेरिडियन, पीएम का मतलब पास मेरिडियन, लेकिन यहां पर पीएम का मतलब है फेज मॉड्यूलेशन, ठीक है। एएम का मतलब था वहां पे एनालॉग मॉड्यूलेशन, ठीक है, और यहाँ पे आपका पीएम मतलब फेज मॉड्यूलेशन। अब बात करें पोस्ट, पोस्ट क्या है? पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। जब ये बूटिंग प्रोसेस होता है, जब कंप्यूटर ऑन होता है, तो कंप्यूटर ऑन होने पर ये पोस्ट होता है। पोस्ट में वो सब खुद चेक करता है कि जितने भी कीबोर्ड, माउस, जितने भी इनपुट आउटपुट सिस्टम लगे हैं, सब सही से काम कर रहे हैं, नहीं काम कर रहे हैं। That is the power on self test. PPM की बात करें तो पेजेस पर मिनट, एक मिनट में कितने पेज प्रिंट आउट निकलेंगे या कितना वर्क होगा, that is the one known as PPM. Prolog की बात करें तो प्रोलॉग क्या है? प्रोग्रामिंग इन लॉजिक। प्रोलॉग एक प्रोग्रामिंग लॉजिक है। क्यूएस का मतलब है क्वालिटी एश्योरेंस सर्विस। क्यूएस कई बार जो है क्वालिटी को चेक किया जाता है, उसे बोलते हैं क्यूएस। आरटीएस, आरटीएस क्या है? रियल टाइम स्ट्रीमिंग। आपने देखा होगा रियल टाइम मतलब एकदम तुरंत काम जो होता है, रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम में भी सबका इस्तेमाल किया जाता है। पीएनजी, ये पीएनजी क्या होता है? ये पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स, पीएनजी सब ग्राफिक्स पिक्चर होते हैं, इमेज होते हैं, पीएनजी फाइल होती है। फोर्ट्रान क्या है? प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, इसका फुल फॉर्म है फार्मूला ट्रांसलेशन, ठीक। ये जो है formula translation mathematical programming language है ये। एफएम का मतलब क्या है? एफएम का मतलब है फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, ठीक। एफडीएम का मतलब क्या है? फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग, ये मल्टी मल्टीप्लेक्सिंग का एक टाइप होता है, that is known as FDM. MTBF ये क्या होता है? मीन टाइम बिटवीन फेलियर, ठीक। आगे है ईडी सैक। ईडी सैक के बाद मतलब क्या है? Electronic delay storage automatic calculator. FAT, FAT file होती है, जब भी हम ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हैं, अब तो एनटीएफएस आ गया, शुरुआत में फाइल, अभी भी पेन ड्राइव आप करेंगे तो वहाँ फैट होता है। यह है फाइल फाइल एलोकेशन टेबल, मतलब आपका एलोकेशन टेबल बनाता है, जिसमें तब जब तक आप फैट या एनटीएफएस में नहीं अपने फॉर्मेट करेंगे अपने पेन ड्राइव या डिस्क को, तब तक वो इंफॉर्मेशन को रखने योग्य नहीं होता।
FTP, file transfer protocol, ये एक प्रोटोकॉल है जिसे हम, जिसे हम अपने फाइल को ट्रांसफर करते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान भेजते हैं। एफडी की बात करें तो फ्लॉपी डिस्क, ये पहले बहुत इस्तेमाल होती थी, स्टोरेज मीडिया है, जिस शुरुआत में इसकी क्षमता 3.44 होती थी वन, और इस साइज जो है 1.44 होता था। तो ये एक मेमोरी मीडिया, स्टोरेज मीडिया है जिसके में हम इंफॉर्मेशन को स्टोर करते हैं। फोर्ट्रॉन, ये भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, बहुत पॉपुलर थी। फोर्ट्रॉन का फुल फॉर्म है फार्मूला ट्रांसलेशन। फोर्ट्रॉन का फुल फॉर्म क्या है? Formula translation. आगे बात करते हैं एफएसके। एफएसके क्या है? फ्रीक्वेंसी शिफ्ट कीइंग, ठीक। जीयूआई, ये ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, जो ऑपरेटिंग सिस्टम होते थे पहले सीयूआई होते थे, मतलब कैरेक्टर में हम काम करते थे उसे बोलते थे जी, सीयूआई। लेकिन जब विंडोज आ गया जिसमें ग्राफिक्स आ गया तो हो गया ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। जीपीएस की अगर हम बात करें तो क्या है? Global positioning system. HTTP, हम लोग इंटरनेट देखते हैं, इंटरनेट में ऊपर लिखा रहता है एचटीटीपी। एचटीटीपी का मतलब है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। जिसे एलएल का था, ट्रिपल एल का था लोअर लेवल लैंग्वेज, एचएल का है हाई लेवल लैंग्वेज। एचटीएमएल ये सबसे बेसिक है, अगर आपको वेब पेज डिजाइनिंग सीखना है तो एचटीएमएल लैंग्वेज आपको सीखना ही पड़ेगा। इसका मतलब है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, बड़ी बेसिक लैंग्वेज है, बड़ी आसान लैंग्वेज है, बड़ी इंटरेस्टिंग लैंग्वेज है। एचपी, एचपी का प्रिंटर आता है, एचपी का स्कैनर आता है। एचपी एक कंपनी है, उसका नाम है हैवलेट पैकार्ड। उसका नाम क्या है? हैवलेट पैकार्ड। आईएसडीएन की हम बात करें तो ये क्या है? Integrated services digital network. IC की बात करें इसका मतलब है इंटीग्रेटेड सर्किट। आईबीएम का मतलब है international business machine. Inter IBM ही वो कंपनी थी जिसने पहला पीसी आपको दिया, जो पहला डेस्कटॉप देने का श्रेय जाता है वो आईबीएम कंपनी को। आईबीएम कंपनी ने ही पहला डेस्कटॉप एक आम जनता के लिए बनाया था। एक बहुत बड़ी कंपनी है IBM, international business machine. IO का मतलब होता है इनपुट आउटपुट। जब हम इनपुट आउटपुट की बात करते हैं कि इन बिना इन बिना इन के आउट नहीं पुट होगा, तो जब हम इनपुट आउटपुट दोनों की बात करते हैं तो आई ऑब्लिक ओ लिख देते हैं। आईपीटीवी की बात करें तो क्या है? इंटरनेट प्रोटोकॉल टेलीविजन। जो टेलीविजन पे आजकल जो इंटरनेट पे टेलीविजन आ रहे हैं वो आईटी आईपीटीवी प्रोटोकॉल के तहत ही आ रहे हैं। आईपी, अगर आईपी ना हो तो हम कोई भी सिस्टम वर्ल्ड में जितने भी सिस्टम जुड़े हैं आपस में वो आईपी के द्वारा जुड़े हैं। आईपी का मतलब है इंटरनेट प्रोटोकॉल, यह एक प्रकार का प्रोटोकॉल भी है।
जेपीजी क्या है? एक पिक्चर का फॉर्मेट, जैसे कि वर्ड के लिए डॉक होता है, इसी तरह पिक्चर के लिए हम लिखते हैं जेपीजी। ये है ज्वाइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप। अक्सर एग्जाम में कई बार पूछा जाता है जेपीजी का फुल फॉर्म। तो क्या है जेपीजी का full form? Joint photographic expert group. JRE ये है जावा रन टाइम इंजन, ठीक है, ये क्या है? Java run time engine, Java के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जेएडी, जेडी क्या है? जावा एप्लीकेशन डिस्क्रिप्टर, ठीक। jar, J R, Java archive. KBPS kilobyte per second, एक सेकंड में कितने किलोबाइट हम भेज सकते हैं। KB kilobyte, LAN local area network. LD, LD हम का हम लोग फुल फॉर्म देखेंगे तो L for laser and D for diode. आगे हम देखते हैं एलसीडी, काफी पॉपुलर है LCD, LCD projector, LCD monitor. तो क-, कई एग्जाम में पूछा भी जाता है एलसीडी के बारे में। तो एलसीडी क्या है? L for liquid and C for crystal and D for display. तो काफी इंपॉर्टेंट है एलसीडी का full form, liquid, liquid crystal display, ठीक है। आगे हम एलईडी, एलईडी भी आजकल एलईडी बल्ब आ गया है, एलईडी, अ, टीवी है, एलईडी मॉनिटर है। तो एलईडी का फुल फॉर्म भी हमें जानना चाहिए। तो एलईडी का फुल फॉर्म है light emitting diode, L for light and E for emitting and D for diode. LSI, तो वीएलएसआई, एलएसआई, अगर आपने जब जनरेशन ऑफ computer पढ़ा होगा तो वहां पर ये शब्द आया था, ये शॉर्ट फॉर्म आया था। तो L for large, S for scale and I for integration. तो एलएसआई का फुल फॉर्म अच्छा है, आपको जानकारी होनी चाहिए, large scale integration. LISP, L I S P, LISP, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के प्रोग्रामिंग में यूज की जाने वाली एक लैंग्वेज है। तो लिस्प का मतलब होता है लिट प्रोसेसिंग, ठीक है। तो ये कहाँ पर, अगर हम लिस्प की बात करें तो कहाँ पे यूज होता है? ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में इसका यूज किया जाता है। आगे है M D I. M D I आपका इसका फुल फॉर्म क्या है? म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स डिजिटल इंटरफेस, ठीक। आगे एम बी, एम बी तो बहुत ही पॉपुलर है, कहते हैं कितने एम बी की है फाइल, ठीक है, कितने एम बी की फाइल है भाई, कितने एम बी की स्पेस है। और मोबाइल में भी आप देखते होंगे इतना एम बी स्पेस है, ठीक है, इतना एम बी स्पेस हो चुका। तो M B for mega bytes, तो ये स्पेस का मेजरमेंट यूनिट है, ठीक। तो M and B for mega bytes, M for mega and B for bytes.
मैन, ये मैन, एम ए एन मैन है। आपने नेटवर्क, जब हम मैं नेटवर्क आप लोगों को पढ़ा रहा था स्वतंत्र लैन मैन वैन बता रहा था, तो वहां पे ये एक टोपोलॉजी का प्रकार है जिसका मैन का मतलब है M for metropolitan, M for metro, metropolitan and A for area and N for network. ये आपका लैन से बड़ा होता है, लोकल एरिया नेटवर्क से बड़ा होता है, और वैन डब्ल्यू वाइड एरिया नेटवर्क से छोटा होता है। एम एच जेड, आपने मेगा हर्ट्स आपने प्रोसेसर के लिए सुना होगा, अब तो गीगा हर्ट्स में प्रोसेसर आ रहे हैं, लेकिन शुरुआत में मेगा हर्ट्स में भी प्रोसेसर आते थे। तो ये अगर हम बात करें प्रोसेसर की स्पीड मेजरमेंट करने का ये यूनिट है, मेजरमेंट यूनिट है, M for mega and H for hertz. M I C R, M I C R के बारे में भी आप लोगों को मैंने पढ़ाया था, bank में यूज किया जाता है, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन, ठीक है, ये आपका एक, अ, इनपुट डिवाइस है जिसकी मदद से हम M I C R magnetic ink character reader इसको रीड करते हैं। ज़्यादातर एम आई सी आर का यूज जो है बैंक्स में होता है, वहाँ पे चेक्स में हो, मैग्नेटिक इंक होता है, उसी को वो कैरेक्टर को रिकॉग्नाइज करता है। तो रीडर भी बोलते रहेंगे मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर, तो रीडर के बजाय, रीड करने के बजाय वो रिकॉग्नाइज करता है, रिकॉग्निशन करता है। तो एम आई सी आर का फुल फॉर्म है magnetic ink character recognition. MIPS, MIPS का मतलब होता है, ये भी प्रोसेसर की स्पीड नापने के लिए होता है, मिलियन इंस्ट्रक्शंस पर सेकेंड, मतलब कितने मिलियंस ऑफ इंस्ट्रक्शन एक सेकेंड में ये प्रोसेस करता है, इसलिए इसको बोलते हैं मिप्स। आगे देखते हैं, आगे मॉडम। मॉडम भी आपको हमने पढ़ाया था कि मॉडम, जब हम इंटरनेट की हम बात कर रहे थे कि इंटरनेट से हमें जुड़ना है तो हमें मॉडम का प्रयोग करते हैं। M for modulator, M for modulator and D for demodulator. तो मॉडम का मतलब है मॉडुलेटर एंड डीमॉडुलेटर। एमओपीएस की बात करें तो एमओपीएस का मतलब है मिलियन ऑपरेशंस पर सेकेंड। एमओपीएस का मतलब millions, million operations per second. MS Access, तो अगर एमएस ऑफिस जहां हम आपने पढ़ा होगा तो वहां पे एमएस ऑफिस में हम लोग एमएस वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट और एक्सेस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हैं। तो एक्सेस तो एक्सेस ही है, MS for Microsoft, MS for Microsoft. जहां पर भी एमएस आ जाए, एमएस पावर पॉइंट मतलब Microsoft power point, MS Access मतलब माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस, एमएस के जितने भी, अ, प्रोडक्ट होते हैं माइक्रोसॉफ्ट के, उसके आगे एमएस लिखा रहता है।
आगे है एम ओ एस, तो एम ओ एस का मतलब है M for metal, O for oxide, oxide and S for semiconductor, semiconductor. तो metal oxide semiconductor M O S. M S DOS की बात करें तो ऑपरेटिंग सिस्टम है, बहुत ही पॉपुलर ऑपरेटिंग सिस्टम था, शुरुआती ऑपरेटिंग सिस्टम था और ये character user interface operating system था। तो एम एस है माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, ये Microsoft disk operating system. MPEG आपने बहुत सुना होगा, जेपीईजी, एमपीईजी। तो एमपीईजी क्या है? Moving picture expert group, MPEG. JPEG कहते हैं भाई हमें एमपीईजी फाइल चाहिए, ठीक, तो मल्टीमीडिया में एमपीईजी का इस्तेमाल किया जाता है। एमएस एक्सेल हमने अभी बताया था कि माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट, एक्सेल, एक्सेस, तो एमएस फॉर एमएस की बात करें तो माइक्रोसॉफ्ट के लिए है, एक्सेल तो एक्सेल उसका सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट। तो यानी जहां पर एमएस लिखे तो एमएस फॉर माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट क्या है? एक बहुत बड़ी सॉफ्टवेयर की कंपनी है। अगर हम बात करें कि कंप्यूटर के फील्ड में माइक्रोसॉफ्ट का काफी योगदान है। एमएसडी की बात करें तो एमएसडी क्या है? मोस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट। ये हमने आ, ये कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन में हमने देखा था आपको एमएसबी। एमएसआई की बात करें तो मोस्ट स्केल इंटीग्रेशन, क्या है? Most scale integration. आइए अब आगे देखते हैं। एमटीबीएफ, एमटीबीएफ का मतलब है mean time, mean time between failure, mean time between failure. MS Windows की बात करें तो जहां एमएस आ गया तो माइक्रोसॉफ्ट के लिए माइक्रोसॉफ्ट विंडोज की हम बात करें। एमएस वर्ड आ गया तो same Microsoft Word. MTLN, MTNL जैसे बीएसएनएल है, वीएसएनएल है, ये टेलीकॉम कंपनी है, तो MTL M for Mahanagar, M for Mahanagar and T for telephone and telephone Nigam limited. MTNL जो है Mahanagar telephone Nagar, telephone Nigam limited. NIU, NIU का मतलब है नेटवर्क इंटरफेस यूनिट, ये नेटवर्किंग में इस्तेमाल किया जाने वाला टर्म है, शब्द है। एनएल की बात करें तो एनएल का मतलब है नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी, ये स्पेस से संबंधित काम के लिए काफी पॉपुलर है NAL, national aerospace laboratories. NTSC की बात करें तो N for national, T for television and S for standards committee. यह नेशनल टेलीविजन स्टैंडर्ड की एक कमेटी है। ये कमेटी जो है नेशनल टेलीविजन में देखती है क्या स्टैंडर्डाइजेशन होना चाहिए। एनआईसी, एनआईसी काफी पॉपुलर वर्ड है। अगर हम कंप्यूटर नेटवर्क की बात करते हैं तो वहाँ एनआईसी कार्ड्स होते हैं, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। जब नेटवर्किंग हम जहाँ पर करते हैं, जहाँ पर हम आरजे फोर्टी फाइव केबल की म-, आ, जो आरजे फोर्टी फाइव कनेक्टर होता है जो केबल्स में कनेक्ट होता है, उसकी मदद से हम एनआईसी में कनेक्ट करके Computer को नेटवर्क पे लाते हैं। तो ये क्या है? ये नेटवर्किंग फील्ड में इस्तेमाल किए जाने वाला एक पॉपुलर वर्ड है और इसका फुल फॉर्म होता है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। आइए अब आगे देखते हैं। एनआईसी नेट, एनआईसी का मतलब अगर देखें तो NIC for N for national, I for information, C for centre and N for network. तो नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर नेटवर्क। ठीक। ओएस, ओएस बहुत ही पॉपुलर वर्ड है। ओएस सभी लोग जानते हैं कि कौन सा ओएस है। अक्सर टर्म बातचीत में बोलते हैं भैया आपके सिस्टम में कौन सा ओएस इंस्टॉल है। तो जब हम ओएस इंस्टॉल की बात करते हैं अर्थात हम किसकी बात कर रहे हैं, हम ऑपरेटिंग सिस्टम की बात कर रहे हैं। ऊप्स, ये भी एक कॉन्सेप्ट है। जैसे अगर हम बात करते हैं सी, सी प्लस प्लस, जावा, ये सब और पाइथन, ये सब कौन सी लैंग्वेज है? ये सब ऊप्स लैंग्वेज है। तो ऊप्स क्या है? एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, कॉन्सेप्ट है। इसका मतलब था ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। क्या मतलब इसका? Object oriented programming. आगे ओएमआर, तो ये भी क्या है? एक ओएमआर क्या है? एक इनपुट डिवाइस है। इसकी मदद से हम इनपुट लेते हैं। तो ये क्या करता है? ऑप्टिकल मार्क रीडर रीड करता है। आगे ओएसएस, ओएसएस की बात करें तो ये है OSS for open source software. Open source software ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जिनका सोर्स कोड जो है फ्री वेयर होता है, यानी ओपन होता है, हम उसे आसानी से देख सकते हैं कि उसमें क्या, किस प्रकार की कोडिंग की गई है। ओसीआर, ओसीआर भी आपका एक इनपुट डिवाइस है। इसका मतलब है ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर। ओसीआर का मतलब क्या है? Optical character reader. PAL, PL का मतलब ही क्या है? Phase alternation line. Okay, आगे पीएसटीएन, पीएसटीएन का भी प्रयोग इंटरनेट में काफी, नेटवर्किंग में काफी किया जाता है। पीएसटीएन मतलब public switched telephone network. Okay, PCB, PCB boards के मदर जो मदर बोर्ड होता है वो पीसीबी बोर्ड होता है, जबकि इसको बोलते हैं प्रिंटेड सर्किट बोर्ड, यानी इसे बोलते हैं पीसीबी बोर्ड्स। ये कई जहां पर भी अगर हम बत-, जहां इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें, इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स की बात करें, तो वहां पे पीसीबी बोर्ड्स का इस्तेमाल काफ़ी पॉपुलर है। ये वर्ड्स बहुत ही लूजली यूज़ किया जाता है कि यह पीसीबी बोर्ड दिखाना, लेना, तो ये एक बोर्ड होता है जिसको बोल सकते हैं प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। ठीक। पीओएस, आजकल आजकल हमने देखा कि, अ, शॉप, अ, शॉपिंग करने आप जाते हो तो अपने आपने देखा होगा कि अपना एटीएम कार्ड या डेबिट कार्ड देते हैं, वो स्वाइप किया जाता है। जैसे यार पेट्रोल पंप पे भी आपने देखा होगा, पेट्रोल भराना तो अपना एटीएम कार्ड डेबिट कार्ड देते हैं, तो वो एक मशीन होता है, उस मशीन पे आप अपने एटीएम या डेबिट कार्ड को स्वाइप करते हैं, तो वही मशीन है, उसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ सेल, या उसे पॉस मशीन बोलते हैं। तो point of sales, that is the full form of POS.
आगे बात करते हैं पीसीआई का। पीसीआई है peripheral, peripheral component interconnected. Peripheral जितने भी सिस्टम्स हैं जो पेरिफेरली आप उससे कनेक्ट होते हैं, that is known as peripheral component interconnect. PROM, वैसे रोम तो काफी पॉपुलर है, प्रॉम भी है, तो रोम का मतलब तो रीड ओनली मेमोरी होता है और पी का मतलब होता है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। आगे बात करें पीडीएफ। पीडीएफ फाइल अब हम लोग बहुत ही पॉपुलरली यूज होते हैं, कहते हैं पीडीएफ फाइल भेज देना भाई, पीडीएफ फाइल भेज देना। तो पीडीएफ फाइल थोड़ी सिक्योर होती है और कॉमन है। तो पीडीएफ का मतलब है portable document format, portable document format. इस फाइल को हम जल्दी इजिली हम चेंज नहीं कर सकते। पीडीएल, अगर हम पीडीएल की बात करें तो पीडीएल का मतलब है program design language, program design language. PDA की बात करें तो पीडीए का मतलब है पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट, ठीक है, पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट। पीसी तो बहुत ही कॉमन होता है, कहते हैं भाई पीसी, हमारा पीसी ठीक कर दीजिए, हमारा पीसी रख दीजिए, तो पीसी। और अगर बात करें वर्ल्ड में सबसे पहले जो फर्स्ट पीसी दिया था वो आईबीएम कंपनी ने हमें दिया था। तो पीसी का मतलब है पर्सनल कंप्यूटर, मतलब आपका अपना कंप्यूटर। जनरली डेस्कटॉप के लिए हम लोग पीसी शब्द का इस्तेमाल करते हैं। पीएल ऑब्लिक वन की बात करें तो programming language first, PL oblique one की अगर हम बात करते हैं तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज फर्स्ट। रोम तो हमने बताया है कि रोम काफी पॉपुलर वर्ड है, रीड ओनली मेमोरी। जैसे हम बायोस की बात करें तो बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, जो बायोस में प्रोग्राम्स होते हैं, जो मेम-, जिस मेमोरी में होते हैं वो आपका रोम होते हैं, केवल उन्हें हम पढ़ सकते हैं, ठीक। आरपीजी की बात करें तो आरपीजी का मतलब होता है रिपोर्ट प्रोग्राम जनरेटर। आरपीजी का मतलब क्या होता है? Report program generator. RAM, RAM आपको हम लोग जानते हैं, रैम के बारे में हमने पढ़ाया था, ये वोलेटाइल मेमोरी होती है जो कंप्यूटर में जब कंप्यूटर चलता है, इसको मेन मेमोरी बोलते हैं। जब कंप्यूटर चलता है तो जो मेमोरी आपकी स्टोर होती है वो रैम में ही हो, स्टोर होती है। लेकिन जब लाइट चली जाती है तो ये मेमोरी क्या होती है? वोलाटाइल, मतलब हट जाती है। इसलिए इस मेमोरी को, रैम की मेमोरी को वोलाटाइल मेमोरी भी कहते हैं। रैम का फुल फॉर्म है रैंडम एक्सेस मेमोरी। आगे बात करते हैं सिम। सिम तो बहुत ही पॉपुलर है, हर लोग मोबाइल में सिम का इस्तेमाल करते हैं, भाई हमारे मोबाइल में सिम डाल दीजिए, सिम कनेक्ट। तो सिम का फुल फॉर्म है S for subscriber, subscriber and I for identity and M for module, अर्थात सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल की हम लोग बात करते हैं।
आरपीजी की बात करें तो आरपीजी का मतलब है रिपोर्ट प्रोग्राम जनरेटर। आरपीजी क्या है? Report program generator. S I M M, अगर एस I am M की बात करें तो single in line memory module, ये मेमोरी मॉड्यूल से रिलेटेड है, तो single in line memory module. S RAM, जैसे अगर रैम की बात करते हैं तो रैम का मतलब रैंडम एक्सेस मेमोरी, तो उसमें भी दो प्रकार की रैम होती है, एक होता है एस रैम, एक होती है डी रैम। तो एस रैम का मतलब होता है स्टेटिक रैम, और रैम का मतलब क्या होता है, हमने बताया random access memory. Random access मतलब कि रैंडमली आप मेमोरी को एक्सेस कर सकते हैं, उसको बोलते हैं रैम। आगे है S S I. S S I का मतलब है जैसे V L S I, V V L S I, तो इसी तरह S for small scale integration, S for small integration. आगे S C, S C S I port, ये क्या होता है, इसको बोलते हैं small computer system interface port. आगे एस वी जी ए, अगर एस वी जी ए की बात करें तो क्या है, super video graphics array, super video graphics array. अब बात करें टीसीपी ऑब्लिक आईपी की, अगर हम लोग बात करें तो ये क्या है, टीसीपी ऑब्लिक आईपी की बात करें, this is the transmission control protocol. Transmission काफी पॉपुलर प्रोटोकॉल है ये, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, या हम इसे आई और ऑब्लिक आईपी इंटरनेट प्रोटोकॉल। ये प्रोटोकॉल सूट है, इसीलिए इसको सूट बोला जाता है। सूट क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसमें एक प्रोटोकॉल नहीं है बल्कि दो प्रोटोकॉल हैं, एक है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और दूसरा है इंटरनेट प्रोटोकॉल, इसीलिए इसे बोलते हैं, क्या बोलते हैं, प्रोटोकॉल सूट। नेक्स्ट है टीबी। आजकल जो हमारी हार्ड डिस्क जनरली आ रही है वो टीबी में आ रही है। टीबी का मतलब terabyte, T for tera and B for byte. आगे टीएफटी की बात कर रहे हैं तो आजकल हम देख रहे हैं टीवी भी टीएफ, जो हमारे मॉनिटर्स आ रहे हैं वो टीएफटी मॉनिटर्स आ रहे हैं, ठीक, पतले मॉनिटर्स होते हैं। तो टी फॉर चूंकि पतले होते हैं इसलिए उन्हें बोलते हैं थिन, और F for film and S for and T for transistor, तो थिन फिल्म ट्रांजिस्टर। टीडीएम की बात करें तो ये मल्टीप्लेक्सिंग हमने पढ़ा था, बताया भी था, तो मल्टीप्लेक्सिंग में ही होता है टाइम डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग। टीडीएम मतलब होता है टाइम डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग। यूएलएसआई की बात करें तो यूएलएसआई मतलब ultra large scale integration, ultra large scale integration. UHF की बात करें तो यूएचएफ मतलब ultra high frequency, ultra high frequency. अब आगे बात करते हैं यूनिवैक वन। यूनिवैक वन हमने कंप्यूटर की शुरुआत में आपको बताया था। तो यूनिवैक का मतलब U for universal, U for universal, U N for universal हो गया, यू एन आई यूनिवर्सल, ठीक है, and, uh, universal and automatic computer, universal automatic auto U N I V, ये आपका यूनिवर्सल के लिए हो गया, और A C for automatic computer, universal automatic computer.
U V PROM, U V PROM की प्रॉम में तो बताया था प्रोग्रामेबल, इतना तो बता चुके थे, प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। बस अगर यूवी की बात करें, यूवीई, यूवीई की बात करें तो U for ultra violet and E for erasable, ये भी एक प्रकार की मेमोरी होती है यू वी ई प्रॉम। अब आगे बात करें यूपीएस, हमने देखा होगा कंप्यूटर में अपने यूपीएस जुड़ा होता है, ये होता है पावर सप्लाई के लिए कि और कौन सी पावर सप्लाई, अनइंटरप्टेबल, अनइंटरप्टेबल या अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई। इससे क्या होता है कि लाइट चली जाने के बाद हमारा कंप्यूटर बंद ना हो, तो इसलिए हमने कंप्यूटर में यूपीएस लगा रखते हैं कि पावर सप्लाई हमारी कंटिन्यूअस होती रहे। अब तो ऑनलाइन यूपीएस भी आते हैं, पहले छोटे-छोटे आते थे, अब ऑनलाइन यूपीएस भी आते हैं। तो ऑनलाइन यूपीएस में भी आप सिस्टम जैसे जाएगा तुरंत वो स्विच हो जाएगा उस पर। यूआरएल, इंटरनेट ब्राउजर पे जब हम लोग इंटरनेट पे कोई भी वेबसाइट खोलना चाहते हैं तो हम लोग यूआरएल टाइप करते हैं। यूआरएल मतलब एक तरह से वेबसाइट का जो नाम होता है वो होता है। तो यूआरएल का मतलब uniform resource locator, URL for uniform resource locator. USB की बात करें तो पेन ड्राइव, आजकल एक यूएसबी पोर्ट होता है। अगर आप समझना चाहें तो जैसे आप पेन ड्राइव आपने जरूर देखी होगी, पेन ड्राइव का जो पोर्ट होता है जनरली यूएसबी भी पोर्ट होता है, universal, universal serial bus, universal serial bus that is known as a USB. आगे वीएचएफ, वीएचएफ की हम बात करें तो very high frequency, VHF means very high frequency. आगे बात करते हैं वैन। अब एक वैन होता है डब्ल्यू ए एन, ये है वी ए एन, तो वी ए एन मतलब है वैल्यू एडेड नेटवर्क। क्या है? Value added network. आगे वीडियो की बात करें तो वीडियो मतलब जैसे आप जो भी डिस्प्ले यूनिट है, D for display unit and V for visual display unit, visual display unit. आगे वीसीआर की बात करते हैं तो वीसीआर क्या है? Video cassette recorder, video cassette recorder, ठीक है। तो वीसीआर पहले यूज होता था, पहले जब हम शुरुआत में हम लोग छोटे थे तो हम लोग वीसीआर देखा करते थे, तो कैसेट्स में आते थे, ठीक है। तो वीसीआर है वीडियो कैसेट रिकॉर्डर। आगे बात करते हैं वीएलएसआई। तो हमने आपको बताया था कि जब कंप्यूटर का इंटीग्रेशन स्टार्ट हुआ तो एलएसआई, वीएलएसआई, वीवीएलएसआई, तो वो क्या है? We for very large scale integration, मतलब बड़े पैमाने पर स्केल पर इंटीग्रेशन किया गया, जोड़ों को, चीजों को जोड़ा गया। वीजीए ये आपका एक कार्ड होता है जो हमारे कंप्यूटर में जो हमें पिक्चर मिलता है, ग्राफिक्स दिखता है, वो इसी कारण होता है, that is the video graphics array, video graphics array. बहुत लोग वीडियो ग्राफिक्स एडाप्टर भी कहते हैं, लेकिन दैट इज द, यहाँ पर वीडियो ग्राफिक्स एरे होगा।
वीएलएसआई, अभी हमने वीएलएसआई का बताया था ऊपर, वही चीज है, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। आगे है वीजीए, वीजीए भी हमने बताया था, वीडियो ग्राफिक्स एरे। वीएसएनएल, तो वीएसएनएल कंपनी है, हम लोग टेलीकॉम कंपनी हम लोग सभी लोग जानते हैं। तो वीएसएनएल की बात करें तो वीएसएनएल है विदेश संचार निगम लिमिटेड, वीएसएनएल, ठीक, विदेश संचार निगम लिमिटेड। आगे वायरस की बात करें तो कंप्यूटर में वायरस हम सभी लोग जानते हैं, कंप्यूटर में वायरस आ गया तो हमारे कंप्यूटर के प्रोग्राम खराब कर देगा, ठीक। तो खराब कर देगा मतलब तो उसका कौन से इंफॉर्मेशन को, vital information resource under siege, तो, तो ये है सीज है। तो वाइटल इंफॉर्मेशन मतलब जो हमारा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है उसको क्या कर देगा, अंडर सीज कर देगा। अंडर सीज मतलब सीज कर देना, खराब कर देना। तो vital information resources under siege. Wide की बात करें तो वाइड है आपका वाइड एरिया नेटवर्क, ये इसको वैन बोलते हैं, डब्ल्यू ए एन भी है, जो नीचे भी है ना, या वाइड बोलते हैं, वाइड। तो वाइड, तो वाइड सिर्फ लिख दिया तो वाइड एरिया नेटवर्क के लिए ही करते हैं, या वैन बोल देंगे तो वैन का मतलब भी है वाइड एरिया नेटवर्क। आगे वाई मैक्स, वाई मैक्स आपने सुना होगा, वाई मैक्स क्या होता है, wide world wide interoperability for a microwave access, ठीक है। तो वाई मैक्स का मतलब है world wide interoperability for micro, microwave access. आगे देखते हैं वेब। वेब भी बहुत कॉमन, अ, एप्लीकेशन प्रोग्राम है, wireless application protocol. WAP means wireless application protocol. W L की बात करें, what is mean W L? Wireless local loop, wireless local loop. W M P की बात करें, विंडोज मीडिया प्लेयर, आपने देखा होगा जब मूवी देखने के लिए इस डब्ल्यू एम पी का भी इस्तेमाल करते हैं, और डब्ल्यू एल एल तो इस्तेमाल करते हैं वायरलेस लोकल लूप, ठीक। WORM, W O R M, WORM, WORM शब्द का मतलब है write once read many. WORM मतलब एक बार लिखिए और कई बार पढ़िए। डब्ल्यू लैन, डब्ल्यू लैन की मतलब होता है wireless local area network, wireless local area network. W W W, अगर डब्ल्यू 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 की बात किसका मतलब है world wide web, world wide web. आगे है X M S, X M S का मतलब है external memory specification, external memory specification. W M A की बात करें, what is mean W W, Windows media audio, video, Windows media audio. W A V की बात करें, इसका मतलब है wave form audio, wave form audio.
Two G, one G, two G, three G, four G, ये सब आपने नेटवर्क की, नेटवर्क के टाइप हैं। तो ये टू का मतलब सेकंड, और अगर हम जी की बात करें तो जनरेशन है, तो टू जी क्या है, second generation wireless network. Three G की बात करें तो third generation wireless network. Four G, five G तो फोर का फोर्थ हो जाएगा, फाइव का फाइव होगा। डबल ए सी का मतलब है, डबल ए का मतलब A for advance and A for audio and C for coding, advance audio coding. आगे देखते हैं कुछ हम और एब्रीविएशंस की हम लोग बात करेंगे, जो ऑनलाइन वार्तालाप के दौरान समय की बचत करने तथा संक्षिप्त अपनी बात पहुंचाने में एब्रीविएशन का प्रयोग होता है।